युद्ध कुछ नहीं देखता। इस वक्त ABP NEWS मौजूद है लेबनान की राजधानी बेरूत के पास और मेरे पीछे जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, यहाँ पर इजराइल ने तकरीबन 15 मिनट पहले जोरदार विस्फोट स्ट्राइक किया है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि ये पूरी की पूरी बिल्डिंग को जिसमें ये आग लगी हुई है, इसे ध्वस्त कर दिया गया है और ये लेबनान की राजधानी बेरूत से महज 15 मिनट की दूरी पर है। आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह से जो लेबनान के दक्षिणी बॉर्डर पर युद्ध चल रहा है इजराइल और लेबनान के हिजबुल्लाह के बीच में, वो युद्ध किस तरह से बेरूत की दहलीज यानी कैपिटल की दहलीज तक पहुंच गया है। ये बिल्डिंगें देखिए कितना भारी नुकसान हुआ है और अभी सुबह के छः बजे हैं, सिर्फ सुबह के छः बजे हैं, तकरीबन साढ़े पाँच से छः के बीच में ये हमला हुआ है। ये देख सकते हैं आप, जगह जगह सायरन बज रहे हैं और छोटे जो है उन धमाकों की आवाज़ आ रही है और पीछे खड़े कुछ लोग हमें ये कह रहे हैं कि यहाँ दोबारा स्ट्राइक हो सकता है, लेकिन ये कैजुअल्टी सिर्फ यहीं तक नहीं है। आप देखिए ये पूरे बाज़ार को लेबनान आर्मी ने खाली करने के लिए बोल दिया है और ये जगह जगह इन बिल्डिंग को नुकसान पहुंचा है। ये पूरा रिहायशी इलाका है, भीड़ भाड़ वाले इस इलाके में सुबह इजराइल ने स्ट्राइक किया है। अब यहाँ से डिस्ट्रक्शन की एक तस्वीर आपको दिखाते हैं। ये सायरन की आवाज़ जो आप सुन रहे हैं, ये हमले के बाद जो इमरजेंसी सायरन बिल्डिंग्स में लगे हुए थे वो हैं। सारी दुकानों को नुकसान पहुंचा है। ये कुछ लोग यहाँ पर मौजूद हैं। What what okay, tell me what what happened there, what happened here?
Maybe they ca- Here there is a, was a conflict from Israeli, uh, Israelian.
Okay, between okay
Com- oh, the, the, here is civilians, no, uh, no military, all civilians here.
okay okay okay, how many casualties are here?
I don't know, but uh, there were civilians. Uh, there uh, is uh, uh, people under this uh, uh, building.
Building.
Yeah.
How, uh, how many people are residing here? Do you have any idea?
Maybe, may, no, maybe 20, maybe 30. I don't know exactly.
There is no res rescue operation as, as of now.
No, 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 no. The, uh, nobody can came here in this uh, situation.
It is, it has done very early, early in the morning.
Yeah, yeah, about 3 o'clock.
Okay. ये देख सकते हैं कि ये लोकल रेजिडेंट बता रहे थे कि यहाँ हमला हुआ है, यहाँ आर्मी नहीं है, लोग नहीं हैं। और ये कुछ लोग देखिए अपनी गाड़ियों को, सामान को, दुकानों को, ये रिहायशी इलाके को देखने के लिए यहाँ पहुँचे हैं। ये देखिए किसी की गाड़ी यहाँ पर, ये बीएमडब्ल्यू गाड़ी खड़ी थी, इस गाड़ी के अंदर से ये पूरा बिल्डिंग का हिस्सा देखिए इस गाड़ी की छत पर आ गिरा है। ये इसके मालिक हैं, ये सामान निकाला जा रहा है। What has happened here? What you are looking after?
إلي إلي.
This is your car?
نعم.
This is your car?
Okay.
What happened?
هاد يعني نزل هذا بالليل، هذا كله إلي، هذا راح، هذا قهوة هون، كافيه، كافيه كمان.
ये इंग्लिश नहीं बोल सकते हैं लेकिन स्थानीय भाषा में बता रहे हैं कि इस साइड हमला हुआ है। और ये देखिए डिस्ट्रक्शन की एक और तस्वीर, ये देखिए किस तरह की तस्वीरें यहाँ पर आप देख रहे हैं।
Tell him to come.
Okay,
They will kidnap.
ये देखिए, ये है पूरी बिल्डिंग के धमाके के बाद उड़ने की तस्वीरें। यहाँ पर इजराइल ने हमला किया है। आप ABP NEWS पर ये सीधी तस्वीरें देख पा रहे हैं। वॉर जोन का वो इलाका जहाँ अभी अभी हमला हुआ है, ये तस्वीरें, ये देखिए रिहायशी इलाके में जहाँ इस वक्त मैं खड़ा हूँ, ये लोगों के ये लोगों के बिस्तर जो है, बिस्तर, सोफा की गद्दियाँ किस तरह से, ये देखिए यहाँ पर लोग रहते थे। ये बेडरूम की पिक्चर नज़र आ रही है, लेकिन इसे पूरे मलबे में बदल दिया गया है। ये देखिए, ये बेडरूम है, यहाँ पर कोई आर्मी नहीं है, अभी कुछ भी नहीं है। और ये अब से चंद मिनट पहले ये हमला हुआ है। पूरी की पूरी बिल्डिंग को देखिए किस तरह से तहस नहस कर दिया गया है। ABP NEWS पर वॉर जोन से सीधी तस्वीरें Jagwinder Patial के जरिए आप देख रहे हैं। मेरे सहयोगी कैमरामैन अजीत चाको मेरे साथ वॉर जोन से ग्राउंड रिपोर्टिंग आपको हूबहू दिखा रहे हैं कि किस तरह से इजराइल और लेबनान के बीच में जो युद्ध चल रहा है, उस युद्ध की ये तस्वीर बेरूत की दहलीज तक पहुंच गई है। ये एक भीड़भाड़ वाला इलाका है, रिहायशी इलाका है और इसमें यहाँ पर इजराइल ने स्ट्राइक करके देखिए कितनी बड़ी तबाही की तस्वीर लिखी है। हिजबुल्लाह और इजरायली फोर्सेस के बीच में जिस तरह से युद्ध चल रहा है, उसके बाद देखिए ये पूरी बिल्डिंग को कैसे तहस नहस कर दिया गया है। ये तस्वीरें हम सीधी आपको बेरूत से दिखा रहे हैं। इस पूरे रिहायशी इलाके को खाली करने के लिए कह दिया गया है यहाँ की मिलिट्री की तरफ से, लेकिन इस स्ट्राइक के बाद लोगों की आंख खुलती उससे पहले ये बिल्डिंग का निकलता हुआ धुआं और ये तमाम चीज़ें आप देख सकते हैं। और इस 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 पूरे इलाके को इसलिए डेंजर जोन डिक्लेयर किया गया है क्योंकि ऐसा लगता है कि इजराइल ने इसकी मैपिंग की हुई है और यहाँ पर दोबारा हमला किया जा सकता है। एयर स्ट्राइक इस रिहायशी इलाके में हो सकता है। अभी सूरज यहाँ उगा नहीं है, लेकिन उससे पहले देखिए ये किस तरह से गाड़ियाँ हों, घर हों, ये बच्चों की आप देख सकते हैं कि किताबें नज़र आ रही हैं। ये सब कुछ मलबे के ढेर में तब्दील हो गया है। ये देखिए, ये किसी के अकाउंट्स की बुक्स या फिर पढ़ाई लिखाई का तमाम वो काम नज़र आ रहा है। हर जगह जैसे किसी की लाइब्रेरी होती है, ये चेयर नज़र आ रही हैं। ये देखिए युद्ध किस तरह से भविष्य को तबाह कर देता है, वो तस्वीरें आप ABP NEWS पर देख रहे हैं। ये देखिए रिहायशी इलाका, इन गाड़ियों की हालत देखिए क्या कर दी गई है। जहां भी देखो तबाही की तस्वीर नजर आ रही है। ये कोई छोटा मोटा हमला नहीं था इजराइल की तरफ से, ये एक बड़ा हमला किया गया है। और इस हमले में कैसे लोगों के आशियाने, उनके बिजनेस तबाह हो गए हैं, उसकी तस्वीरें आपको ये दिखा रहे हैं। चंद मिनट पहले बेरूत की राजधानी, चंद मिनट पहले बेरूत राजधानी के पास यह हमला हुआ है और इस हमले की तस्वीर पूरे लेबनान को हैरान करने वाली है। देखिए पूरी की पूरी बिल्डिंग को, अब ये इस बारे में अभी खबर नहीं है कि आखिरकार इस बिल्डिंग में ऐसा क्या था जिसमें यह हमला किया गया है। इसमें कितने लोग थे अंदर, कितने लोगों की जान गई है, क्या मलबे के अंदर अभी भी बच्चे, महिलाएं या फिर दूसरे लोग यहाँ पर छुपे हुए थे या रह रहे थे, उनकी उनकी जान को हानि हुई है, इस बारे में कोई भी चीज़ अभी क्लियर नहीं हो पाई है। लेकिन तबाही की एक बड़ी तस्वीर यहाँ सूरज ढलने से पहले देखने को नज़र आ रही है। आप देख सकते हैं कि पुलिस की गाड़ियाँ यहाँ पहुँचने लगी हैं और ये गाड़ियाँ आप देखिए इस हमले की तस्वीर को देखते हुए यहाँ पर अब सतर्कता बढ़ा दी गई है। और हमें भी ये कहा जा रहा है कि इस इलाके को खाली कर दिया जाए, ऐसा ना हो कि एक और अटैक यहाँ पर दोबारा से कर दिया जाए। लिहाजा इस पूरी तबाही की तस्वीर को लेकर अब हिजबुल्लाह या फिर लेबनान का रिएक्शन आता है, ये देखने वाली बड़ी बात होगी। कैमरामैन अजी चाको के साथ Jagwinder Patial, ABP news, Beirut.
What does Haryana's youth want?
What's the political mood of the region? Will these assembly elections correspond to Lok Sabha election results?
सरकार बनेगी तो 36 बरादरियों की सरकार बनेगी। राम राम।
Who will have the last laugh? Will it be Nayab Singh Saini of BJP?
और Bhupinder Singh Hooda from Congress will turn the tables this time.
Haryana में मौजूद है हम इस वक्त।
Get to know the ground reality of the Haryana elections 2024 with real-time updates in your language and your preferred platform only on ABP Live Election Center. Sahi information, har election.